हालो दोस्तो नमस्कार आपका स्वागत करता हूँ फिर से हमारे एक नए वीडियो में दोस्तो आज हम बात करते हैं हम अपने पसुओं को एनिमल फीड सप्लिमेंट कब देते हैं और एनिमल फीड सप्लिमेंट देने से पसुओं में क्या-क्या फादे होते हैं मैं आज आपक पूरी जानकारी इस वीडियो में बताने वाला हूं उससे पहले दोस्तों आप सब हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब कर दो क्योंकि मैं एनिमल्स से रिलेटेड वीडियों हमेशा बनाता रहता हूं अगर आपको एनिमल्स से सम्बंदित किसी भी प्रकार की प्रॉब लाइट जी दोस्तों इन्टालाइट ओरल इसका नाम है और यह है एनिमल्स फीड सप्लिमेंट अगर आप अपने पसुओं को इन्टालाइट ओरल देते हो तो क्या-क्या फैदे होते हैं सबसे पहले आप यह जालो होता क्या है इन्टालाइट अगर हमारा पसू ब्याई दूद पे कम देती है दूद धीरे धीरे कम हो रहा है दूद में विकास नहीं हो रहा है दूद से संबण्दित किसी भी प्रकार की समथ्या अगर आपके पसूओं में होती है या फिर हल्का-फूलका कमजोरी महसूस होता है तब आप अपने पसूओं को इन्टालाइट ओर दे सकते हो जो कि एक इन्टास कम्पनी की कापी बेश्ट कम्पनी की दवा आती है इन्टा लाइड वीड सप्लीमेंट का कापी अच्छा रिजल्ट देखा गया है हमारे पसूं में दोस्तों मैं अपने पसूं को इन्टा लाइड एनिमल फीड सप्लीमेंट देता हूं जिससे हमारा पसु काफी स्वस्त के साथ काफी अच्छे दूद देते हैं दोस्तों आप भी अपने पसुओं में इंटालाइट यूज कर सकते हैं उसके साथ-साथ इंटालाइट हमारे पसुओं को भूग को बढ़ाता है होता क्या कभी कभी हमारा पसु अच्छे से चारा नहीं खाता है तो इंटालाइट फीड सप्लीमेंट अगर अपने पसुओं को देते हो तो आपका पसु अच्छे से चारा पानी भी खाएगा साथ-साथ आपका पसु हेल्दी रहेगा और आपके सरीर पसु के सरीर में किसी भी प्रगार की प्रॉब्लम नहीं आएगी इसमें कॉपर प्लेटिनाम आयरान फासफोरा जिंग सोडियम सारा मिनरल इसमें मिला हुआ है आपके पसुओं को यह एनिमल फीड सप्लीमेंट कापी मदद करता है अपने आपके पसुओं में ग्रो होने के लिए तो दोस्तों आप भी अपने इंटालाइड एनिमल फीड सप्लीमेंट दे सकते हो इसका कोई भी साइड इफ्रेक्ट नहीं है दोस्तों खास बात तो यह है आप इंटालाइड को गाविन और बिना गाविन दोनों पसुओं को दे सकते हो तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्सर में जुरूर ब घर उसका कर दोस्तों?